आपदाम पहरतारम दातारम सर्वसंपदाम लोकाभी रामं श्री रामं भूयो भूयो नमाम्य हम अज अन्तक्रणत्यंत उल्लास से समाधान से और कृतद्नेता से भरा हुआ है हमारा संपुर्ण राष्ट्र और पुरा विश्व भी आज भगवान श्री राम की प्रतिष्ठा से आलोकित होने का पर्व आरंभ हो चुका है यह केवल एक मंदिर में एक मूर्ति की प्रतिष्ठा नहीं है यह इस देश की अस्मिता इस देश का स्वाभिमान और इस देश का आत्म विश्वास इसकी प्रतिष्ठा पांच सो वश्व की प्रतिष्ठा के पश्चात यह संभव हो सका इसके जो अनेक कारण है उनके उपर तो आलोक हमारे सारे समारनी अब्ध्यागत डालेंगे ही मैं केवल एक काम के लिए यहां पर खड़ा हूँ छोटा सा काम कारण तो अनेक होते हैं लेकिन अनेक कारण मिलते मिलते आखिर वे एक विशिष्ट तर तक पहुँच जाते हैं और उस तर पर कोई महा पुरुश्व लोगों को उपलब्द होता है और उस विभूती के कारण यूग परिवर्तित हो जाता है इस प्रकार का परिवर्तन लाने के लिए अपने जीवन को साधना पड़ता है और इस प्रकार जीवन साधने वाले हमारे इस देश की परंपरा के अनेक महा नृत्नों में आज हम लोगों को समय की आवश्चक्ता युग की आवश्चक्ता सनातन के अंतक करण की आवश्चक्ता के रूप में हमारे सम्मारणिय प्रधान मंत्री जी प्राप्त हुए है यह केवल इस देश का नहीं यह संपूर्ड विश्व का सवभाग्य है कि आज एक ऐसा राजदर्शिय हम लोगों को उप्राप्त हुआ आपके मंगल हातों से आज प्रतिष्ठा होने की बात थी वो साभाविक भी था वो होना ही था वित्रों लेकिन मुझे इस बात का आश्चर ही हुआ जब मुझे लगब 20 दिन पूर्व समाचार मिले कि मानने यह प्रतिष्ठा के लिए स्वयम अपने लिए क्या-क्या अनुष्ठान करके सिद्ध करना चाहिए स्वयम को उसकी नियमावलिया आप लिख करके भेजें जस प्रकार का हमारे देश का अराज नेतिक माहौल है कोई भी आकर के किसी भी समय कुछ भी करम करके चला जाता है पोधगाटन हो चाहे पोधार उपन हो चाहे कुछ भी हो लेकि उसके लिए मैं अपने को सिद्ध करूँ इस प्रकार की भावना कहा होती है यदि किसी ने पूछा तो मैं कहूंगा कि यहां होती है भगवान शीराम की प्रतिष्ठा करनी है भारतिय जीवनादर्शों के सरवोच्च आदर्श भगवान शीराम है और इन समस्त जीवनादर्शों की प्रतिष्ठा करने के समानी यहां की प्रतिष्ठा रही है इसलिए एक महान विभूती को ऐसे लगा कि मैं अपने को भी साधूँ मैं कर्मना मनसा वाचा कर्मसे मनसे और वाणी से अपने को उसके लिए शुद्ध बनाओं शिद्ध बनाओं और उसका अमारगत तपही है भगवत गीता ने कहा यद्न दान तपक कर्म न त्याज्यम कारिमे वेतर तप से ही विशेश परिशुद्धी होती है आज मुझे आपको बतलाने समय अंतक्रण गदगद होने की अनुभूती हो रही है मैंने तो कहा था हम लोगों ने महापुरुषों से परामर्श करके लिखा था आपको केवल तीन दिन का उपवास करना है आपने ग्यारा दिन का संपुर्ण उपूशन किया हमने ग्यारा दिन एक बुक्त रहने के लिए का था उन्हें अन्द का ही त्याग कर दिया महाभारत में कहा गया है अनशन यह सबसे बड़ा तपह है अनशन और उसको उनके जीवन में साकार होते हुए मैंने कि देखा नहीं मैं थोड़ा तारकिक हूँ आपकी परमपूजनिया माता जी से मिलकर के मैंने उसको रीकनफर्म भी किया था कि आपका यह अभ्यास 40 परशों का है ऐसा तपस्वी कोई राक्ट्रिय नेता प्राप्त होना यह सामाने बात नहीं है वे इन दिनों में हमने कहा था कि आपको विदेश प्रवास नहीं करना चाहिए क्योंकि सांस्तरगी के दोश भी आते हैं विदेश प्रवास टाल दिया सांस्तरगी देशों के इस दोशों के संभावना के कारण लेकिन दिव देशों का प्रवास ऐसा किया नासिक से आरंब किया गुरु आयूर गए श्री रंगम गए रामेश्वरम गए इन सारे स्थानों पर जाकर के वहां के परमानुआं को ल मंतन दे रहे थे कि आईए दिव्य आत्माओं अयोध्या पधारिये और हमारे राष्टर को महान बनाने के लिए आशिरबाद दीजिए हमने केवल कहता तीन दिनों तक आपको भूमी शयन करना चाहिए 11 दिनों से आप भूमी शयन कर रहे हैं इस कड़कडाती ठंड में इस पकार का शयन करना मित्रों ब्रह्माजी ने सुर्ट्टी को निर्मान किया उस समय उन्होंने एक शब्द को सुना था भारत की संस्कृति का सबसे मूल शब्द है तप तप इती हमारे पूज गुरुदेव के गुरुदेव परमगुरुद कहा करते थे कांची के परमाचार जी महराज तपस्चर मैं जब भी उसे मिलता था वे कहते थे तपस्चर आज तपकी कमी हो गई है और उस तपको हम ने साकार आप में दिखा मुझे परमपरा को देखते हुए केबल एक राजा याद आता है जिसमें यह सब कुछ था और उस राजा का नाम चत्रपति शिवाजी महराज मित्रो लोगों को पता नहीं है शायद मलिक आरजून के दरसन के लिए शीशेलम के उपर गये तीन दिन का उपवास किया तीन दिन शीव मंदिर में रहे और महराज ने कहा कि मुझे राज्य नहीं करना है मुझे सन्यास लेना है मैं शीवजी की अराधना के लिए जन्मा हूँ मुझे सन्यास लेना है मुझे वापिस मत ले जाईए इतिहास का वो बड़ा विलक्षन प्रसंगा है उस प्रसंगा में उनके सारे जेट मंत्रियों ने उनको समझाया और लौटा करके लाया कि यह भी आपका कार यह भगवत सेवा ही है आज हम लोगों को उसी प्रकार के एक महापुरुष ऐसे प्र तुम्हे भारत माथा की सेवा करनी है मैं अपने को कभी सद्धा रखने के वारे में भावक नहीं पाता हूं लेकिन कुछ स्थान ऐसे होते हैं जहांपर आदर के साथ अपना मस्तक अपने आप जुग जाता है ऐसा एक स्थान हम लोगों को उच्च पदस्ति स्तराजर्शी ने जब दिखाया तो मुझे सत्रपती शिवाजी महाराज के गुरु समर्थ रामदास स्वामी महाराज की याद आ गई उन्हें शिवाजी का वर्ण किया निष्च याद सा महा मेडू बहुत जनासी आधारू अकंडस तितिता निरधारू श्रीमंत योगी श्रीमंत योगी श्रीमंत योगी हम लोगों को आज एक श्रीमंत योगी प्राप्त हुआ आज मैं यहाँ पर केवल इसलिए खड़ा हूँ कि इतने तपस्या के पश्चात इन सारे महात्माओं की अनुमती लेकर के और उनके आशिरवाद लेकर के उनका यह तप पूर्ण करने के लिए उसकी सांगता के लिए उनको चरणाम रुदिया जा रहा है आप सब की सहमती हो तो आप सब लोग ओंकार का घोश करके मुझे सहमती दे अपना उसप्वास पूर्ण कर रहे हैं माननी प्रधान मुंत्र जी ग्यारा दिवसी उसप्वास को वो पूर्ण कर रहे हैं जा दो जा पूर्ण कर रहे हैं